सेंडर यूनिट बहुत महंगा नहीं आता है, इसलिए हमेशा ओरिजिनल ही लगाना चाहिए। इसका ये स्लाइडिंग मैकेनिज्म है, इसी में ज़्यादातर प्रॉब्लम आती है। Welcome back दोस्तों, Repairing Gyaan की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको Scooter में fuel meter से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो उसको कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इस Scooter का fuel meter बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। Scooter कोई सा भी हो, fuel meter और फ्यूल सेंडर यूनिट का जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है यानी उनके काम करने का तरीका होता है वो एक जैसा ही होता है। अभी इसके फ्यूल टैंक में पेट्रोल है, लेकिन इस Scooter का जो fuel meter की नीडल है उसको इग्निशन ऑन करने में ये ऊपर नहीं उठ रही है। ऐसे में जो प्रॉब्लम होती है ना, उसमें हमें बहुत सी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। डायरेक्ट हम फ्यूल टैंक के अंदर का सेंडर यूनिट या fuel gauge sensor जिसे बोलते हैं उसे नहीं रिप्लेस करते हैं। पहले हमें इसका ये कपलर चेक करना पड़ता है। कभी कभी कोरोजन या रस्टिंग की वजह से सप्लाई आगे नहीं बढ़ती है। इसके अलावा फ्यूल टैंक के अंदर जो सेंडर यूनिट लगा होता है उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है और वायरिंग में भी दिक्कत हो सकती है। तो इनको पता करने के लिए ना आपको बस एक वायर का टुकड़ा चाहिए। इस वायर के टुकड़े को ना इस कपलर को ओपन करके इसके टर्मिनल को शॉर्ट कर देना है। इन दोनों टर्मिनल को अगर आप शॉर्ट कर दोगे तो जो fuel meter की नीडल है वो पूरी फुल हो जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ fuel meter में। अभी मैंने इसे शॉर्ट कर दिया है और देखो नीडल जो है वो पूरी फुल आ गई है, यानी जो इसकी वायरिंग है, इसका ये जो fuel meter है ये बिल्कुल सही है। प्रॉब्लम इसके सेंडर यूनिट में है। सेंडर यूनिट को fuel gauge sensor भी बोला जाता है, तो आप कंफ्यूज मत होना। ये इसके अंदर लगा होता है। अभी इसको ओपन करना है ना, तो आपको मैं जो बताऊंगा वो आपको कोई भी आज तक नहीं बताया होगा। इसके ये लॉक को ओपन करने के लिए ना इस तरह के मेटल के स्क्रू ड्राइवर का यूज़ मत करना, क्योंकि ये मेटल का होता है और आपने हमने देखा है कि जब पत्थर या किसी मेटल टू मेटल को अगर आप आपस में टकराएंगे तो उससे स्पार्क जनरेट होता है। अगर ये स्पार्क आपके फ्यूल तक पहुंच गया तो आग लग सकती है। इसके लिए ना अपन को इस तरह का फाइबर का एक टूल चाहिए होगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप लकड़ी का यूज कर सकते हो, कोई मजबूत लकड़ी से भी आप इसके लॉक को ओपन कर सकते हो। इसको बाद एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है और इसका ये लॉक खुल जाएगा। ये चीज़ आपको किसी ने नहीं बताई होगी और बहुत सावधानी से काम करना पड़ता है, क्योंकि फ्यूल होता है और फ्यूल की जो स्मेल होती है ना उसमें भी आग लग सकती है। तो आसपास कोई भी आग वगैरह नहीं लगा होना चाहिए। बहुत ही सावधानी से इसको काम करेंगे। इसको ओपन करने के बाद आप इसको ऊपर उठाएंगे तो ये आपको एक मेटल का लीवर दिखेगा, उसे आप 90 डिग्री घुमाओगे तो ये जो फ्लोट है ये बाहर निकल आएगा। ये देखो। इसके बाद ना इसको अपन साइड में रखेंगे और इसकी ये जो ओ-रिंग है इसको संभाल के रखना, क्योंकि नए fuel gauge sensor के साथ ओ-रिंग नहीं आती है। तो इसको क्लीन करके वापस इसी को लगाएंगे और साफ़ कपड़ा एक इसके इस होल में रख देना, जिससे फ्यूल हवा में ना उड़ जाए।
ये है पुराना fuel gauge sensor. इसके कलर पे मत जाना क्योंकि ये लोकल सेंसर है। इसका मैं आपको मैकेनिज्म समझाता हूँ क्योंकि आपका ये जानना बहुत ज़रूरी है और ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसके अंदर ना एक वेरिएबल रजिस्टर लगा होता है, बेसिकली वो एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस कहलाता है। इसके अंदर देखो यहाँ पे एक मेटल की स्ट्रिप लगी है जिसे स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट भी बोलते हैं। ये स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट ना इस वेरिएबल रजिस्टर से टच में रहती है जिसमें वायर लपेटी हुई है। और ये जो वेरिएबल रजिस्टर है ना ये इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करने से रोकता है, यानी रजिस्ट करता है। तो ये जो ब्लैक कलर का फ्लोट देख रहे हो ये टैंक के अंदर फ्यूल की क्वांटिटी के हिसाब से ऊपर नीचे होता है, ये डूबता नहीं है। तो ये जो स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट है ये जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस क्रिएट करेगी उतना कम करंट आगे बढ़ेगा और जितना कम रेजिस्टेंस बनेगा उतना ज़्यादा करंट आगे जाएगा, जिससे कि जो नीडल की पोजीशन है वो ऊपर नीचे होती है। इसलिए मैं इसमें ओरिजिनल fuel gauge sensor डालूंगा जिससे कि एक्यूरेट रीडिंग मुझे मिल सके, सही रीडिंग पता चल सके। ये आपको 235 का मिल जाएगा। वैसे मैं बता दूं कि इसकी जो पैकेजिंग है वो फरवरी 2022 की है। अभी आप लेने जाओगे तो हो सकता है प्राइस ज़्यादा बढ़ गया हो, तो आपको पहले पता करना पड़ेगा। और ये आपको ऑथराइज डीलरशिप में ही मिलेगा। कुछ इस तरह की पैकेजिंग में ये रहता है। लोकल fuel gauge sensor कभी मत यूज करना, वो कभी आपको सही रीडिंग नहीं बताएगा कि फ्यूल कितना है। इसमें ना कुछ नंबरिंग होती है जो प्रिंट की हुई होती है, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, वही मैं ढूंढ रहा हूँ। यहाँ पे देखो कुछ नंबरिंग रहती है, मार्किंग रहती है। और इस fuel gauge sensor के साथ ना ओरिंग नहीं आता है। जो शुरू में मैंने आपको ओरिंग एक दिखाया था, यहाँ पे लगता है वो नहीं आता है, तो पुराना वाला ओरिंग ही लगाना पड़ेगा। लेकिन इसको आप क्लीन कर लेना एक बार, क्योंकि थोड़ा सा भी लीकेज हुआ ना तो फ्यूल यहाँ से निकलेगा और फिर आपको माइलेज का इश्यू होगा। और इसको लगाना आप सीख लो, बहुत ही ईजी होता है। जैसे हमने निकाला था बस उसे 90 डिग्री ही घुमाना है और पहले फ्लोट को अंदर डालना है। और जो ये fuel gauge sensor होता है ना, इसका एक पोजीशन होता है, उसी पोजीशन में इसे फिट करेंगे। देखो इसमें एक निकला हुआ भाग आपके दिख रहा होगा और जो टैंक है ना उसमें भी निशान बना है। ये देखो एरो का निशान बना होता है, तो इसे आपको इससे मैच करके ही लगाना है। ये इधर देखो, इससे दो चीज़ें होती हैं, ये fuel gauge sensor अपने आप घूमेगा नहीं और आपको पता रहेगा कि इसका पोजीशन कहाँ पे रहेगा। तो इसको आप ध्यान से देख लो, एरो से मैच करके ही लगाना है। इसके बाद इसका लॉक हम रखेंगे। लॉक में भी एक एरो बना होता है, इसमें कोई थ्रेड नहीं होती, ये बस लॉक में फंसता है। ये एरो है ना, इसको आपको लेके आना है इस जगह पे। यहाँ पे भी आपको एक एरो दिख रहा होगा।
अगेन हम इसको हाथ से ही घुमा सकते हैं, लेकिन आपके केस में अगर ये हाथ से नहीं घूम रहा है तो आप किसी टूल का यूज कर सकते हैं, जैसा टूल मैं यूज कर रहा हूँ। और प्लीज़ ध्यान रखना, मेटल का टूल मत यूज़ करना, नहीं तो वहाँ पे आग लग सकती है। अभी हम इसका कैप भी इसमें फ़िट कर देंगे। आपको मेरे चैनल पे इस तरह के कई सारे वीडियोस मिल जाएंगे, उन्हें भी आप ज़रूर देखना, उनसे भी आप बहुत कुछ सीख सकते हो। इसके कपलर को मैच करके बस लगा देना है। हो सके घर में वैसलीन हो तो वो लगा देना कपलर के अंदर, जिससे रस्टिंग या कोरोजन ना हो। इग्निशन ऑन करके देखते हैं। तो फ्यूल टैंक के अंदर लगभग एक से डेढ़ लीटर ही फ्यूल है, तो ये जो नीडल है ये रेड बैंड से ऊपर नहीं जाने वाली है। तो मैं इसमें फ्यूल भराता हूँ और शाम को आपको मिलता हूँ। तो अभी शाम का समय है, फ्यूल मैंने इसमें लगभग डेढ़ लीटर डलवा लिया है और अब हम इसका इग्निशन ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं। बिल्कुल एक्यूरेट रीडिंग जो होती है वो आ रही है। और देखो नीडल वो उठना शुरू हो गई है। जब fuel meter की नीडल एनालॉग मीटर में जो नीडल अगर रेड बैंड के ऊपर है तो 1.3 से 1.4 लीटर फ्यूल उसके अंदर होता है। उसके ऊपर जितना तेल होगा तो नीडल बढ़ेगी। अभी देखो दो नंबर तक जा रही है, दूसरे बिंदु तक। जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है। मुझे उम्मीद है आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मुझे बताइएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो।